में आपका स्वागत है। आशा है आप सभी कुशल मंगल होंगे। आइए बच्चों, आज हम एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका पे कार्य करते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। यह बुक आपको इसी सत्र मिली है, इसलिए इस पे कार्य करने में आपको थोड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। तो इस इस बुक में आपके पेज क्रमांक का फर्स्ट भी दिया गया है और कौन सा अनुच्छेद दिया गया है, तो आप उसके आधार पर भी इन प्रश्नों के उत्तरों को देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। एटग्रेड वर्कबुक प्रश्नोत्तर पुस्तिका कक्षा आठवीं की यह हिंदी विषय की एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका है। आज हम एक नया पाठ, पाठ आठ, गणितज्ञ ज्योतिषी आर्यभट्ट पे कार्य करेंगे। इसके पूर्व के वीडियो में हमने इसके पूर्व के पाठों का अध्ययन कर चुका है। वीडियो को रोककर या पुश करके आप इन प्रश्नों के उत्तर को अपनी एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका में लिख लीजिए। तो आइए देखते हैं। अति लघुत्तरीय प्रश्न पहला है, प्राचीन काल में चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण के लिए किससे उत्तरदायी माना जाता था? तो उसका उत्तर आएगा, प्राचीन काल में चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण के लिए राहु नामक राक्षस को उत्तरदायी माना जाता था। प्रश्न नंबर दूसरा है, भट्ट का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो भट्ट का पर्यायवाची योद्धा होता है। प्रश्न नंबर तीसरा है, पाठ में आए सूर्य ग्रहण के उल्लेख के स्थान पर दूसरा उदाहरण किस समकक्ष भौगोलिक घटना का हो सकता है? तो उत्तर हो जाएगा चंद्र ग्रहण का। अगला है लघु उत्तरीय प्रश्न, प्रश्न नंबर चौथा, आर्यभट्टी ग्रंथ के बारे में कैसे पता चला था? तो आर्यभट्टी ग्रंथ का पता महाराष्ट्र के रहने वाले भाऊदाजी ने सन अठारह सौ चौंसठ में मलयालम लिपि में आर्यभट्ट के ताड़पत्र का पता लगाया था। इसी के आधार पर आर्यभट्टी ग्रंथ के बारे में पता चला था। वीडियो को रोककर आप इन प्रश्नों के उत्तर को लिख लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि और भी बच्चे आपके जो साथी हैं वे भी इस वीडियो को देख सकें। प्रश्न नंबर पाँचवा है, आर्यभट्ट का सही परिचय कब और कैसे हुआ? उत्तर है, आर्यभट्ट का सही परिचय सन अठारह सौ चौंसठ में महाराष्ट्र के विद्वान भाऊदाजी ने किया <clears throat> या दिया। अब प्रश्न नंबर छठवां है, आर्यभट्ट ने पृथ्वी के बारे में किन मान्यताओं का खंडन करने का साहस किया था? तो उत्तर है, आर्यभट्ट ने यह स्पष्ट रूप से कहा था कि पृथ्वी स्थिर नहीं है, वह अपने अक्ष पर घूर्णन करती रहती है या घूमते रहती है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखते हैं, आर्यभट्ट के वैज्ञानिक योगदान के बारे में अपने विचार लिखिए। तो उत्तर है, आर्यभट्टी नामक ग्रंथ की रचना करने वाले आर्यभट्ट ने दशमलव प्रणाली का विकास किया। आर्यभट्ट के प्रयासों के द्वारा ही खगोल विज्ञान को गणित से अलग किया जा सका। आर्यभट्ट ऐसे नक्षत्र वैज्ञानिक थे जिन्होंने यह बताया कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती हुई सूर्य के चक्कर लगाती है। बच्चों, हमारे अब यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कंप्लीट होते हैं। अब हम आते हैं उन्नीस नंबर के पेज से बीस नंबर के पेज पर हमारी मूल्यांकन शीट नंबर छः देखते हैं।
अति लघुत्तरीय प्रश्न है, प्रश्न नंबर आठवां है, आकाश में स्थित खगोल पिंड सूर्य, चंद्र, तारे आदि पूर्व से पश्चिम की ओर जाते क्यों दिखते हैं? तो उत्तर है, पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण आकाश में स्थित जो खगोल पिंड है, सूर्य, चंद्र, तारे, वे हमें पूर्व से पश्चिम की ओर जाते हुए दिखते हैं। प्रश्न नंबर लघु उत्तरीय देखते हैं नौवां, विज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों में प्राचीन भारत की देन के बारे में लिखिए। तो उत्तर आ जाएगा, विज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों में प्राचीन भारत का एक महत्वपूर्ण योगदान है। किसी भी संख्या को दस गुना करने वाले शून्य का आविष्कार हमारे प्राचीन भारत की ही देन है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दसवां है, कृत्रिम उपग्रहों के महत्व पर दस बारह पंक्तियाँ लिखिए। तो उत्तर है, कृत्रिम उपग्रह मानव निर्मित ऐसे उपकरण हैं जो पृथ्वी की निश्चित कक्षा में परिक्रमा करते हैं। अपने संतुलन को बनाए रखने के लिए ये उपग्रह अपने अक्ष पर भी घूमते रहते हैं। कृत्रिम उपग्रह अंतरिक्ष में कुछ प्रमुख उद्देश्यों के लिए प्रक्षेपित किए जाते हैं। तो बच्चों, आज हमने एक महत्वपूर्ण पाठ का अवलोकन किया है, पाठ_8 गणितज्ञ ज्योतिषी आर्यभट्ट। आशा है आपने समस्त प्रश्नों के उत्तर अपनी एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका में लिख लिया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर एवं लाइक कर दीजिए। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए महत्वपूर्ण पाठ को लेकर। तब तक के लिए मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।